भारत सरकार ने सोमवार को भी काबूल में फसे अपने नागरीकों को वापस लाने के लिए अभियान चलाया है और आज भी लोगों को वापस लाये हैं सिलीगुडी सनलगन कावाखाली के निवासी अमित्थापा ने बताया कि वे अफगानिस्तान के काबूल में काम करते थे और आज भी वापस आये हैं वहीं दूसरी तरफ भारत सरकार के पहल में एक नेपाल के वासी को भी बागटोगड़ा एरोपोर्ट पर उतारा गया और यहां से वे नेपाल के लिए रवाना हुए सिलीगुडी से देवासीस मंदल की रिपोर्ट एसकिलाई परिस्तिती है इस सिट्रेशन को और भी बहुत देंजर है हुआ हम लोगा भी बहुत रुस्की रुआ था कंपणी ने इदर लाके एरपोर्ट में सोड़ दिया फिर कंपणी ने इदर सिंकुडी एर के मना लागा इदर काबूल लेगे तर हमारा उनके सिखित देल ने देल आप लोगो कहां से रिस्क्यु किया और किसों रिस्क्यु किया कांपणी ने सब कंपणीय नेकिकि अभी वह पे कितना भारत ही जनल भी इंदेर विबनेंन तो आप इंडिया में आ गया है अभी कैसा लग रहा है कि इतना होने के बाद आप फाइनली घर पहुच रहे हैं कैसा काटा हुआ पर बहुत मुश्किल सा लेकिया देख रहा है था अगर तो तुरह बता है तो देख तो हमारा एक मैं तो अमेरिकन इल्ट अच्छे जब हमारा कॉइन कंपदी ने हमारा था से स्रेम orage मन कारछा हैं कि अच्छे अच्छे आए यदिए अच्छे टौक टी अटेकर तो क्या देखा था ता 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 यदेबान लोगों ने आया गाड़ी करकर आया हात हों में जो वेपन बगरा थे क्या देखा?